नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Swastik GK में। Swastik GK में जैसा कि आप सभी जानते हैं, हमारी कोरोना वायरस से संबंधित Mcq Question की सीरीज चल रही है। यह इस सीरीज़ का दूसरा वीडियो लेक्चर है। इस लेक्चर में हम COVID-19 की भारत में शुरुआत, इससे निपटने के लिए भारत सरकार की तैयारी व इसके इलाज के विभिन्न प्रोटोकॉल से संबंधित Mcq Question करेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, विश्व में कोरोना वायरस के सर्वाधिक केस कहाँ मिले हैं? फर्स्ट ऑप्शन है चीन, सेकंड है ब्राज़ील, थर्ड है भारत और फोर्थ है अमेरिका। तो विश्व में कोरोना वायरस के सर्वाधिक केस अमेरिका में मिले हैं, उसके बाद भारत का नंबर है और तीसरे स्थान पे ब्राज़ील है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार, अमेरिका। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में COVID-19 का पहला मामला किस राज्य में मिला? फर्स्ट ऑप्शन है महाराष्ट्र, सेकंड ऑप्शन है केरल, थर्ड ऑप्शन है राजस्थान और फोर्थ ऑप्शन है कर्नाटक। तो भारत में COVID-19 का पहला मामला 30 जनवरी 2020 को केरल में मिला था। तो हमारा सही आंसर है ऑप्शन नंबर दो, केरल। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में COVID-19 से मौत किस राज्य में हुई? पहला ऑप्शन है महाराष्ट्र, दूसरा है केरल, तीसरा है कर्नाटक और चौथा है राजस्थान। तो भारत में कोविड से पहली मौत कर्नाटक राज्य में हुई। तो हमारा सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, कर्नाटक। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में corona virus tracking app Aarogya Setu कब लॉन्च किया गया? पहला ऑप्शन है दो अप्रैल 2020, दूसरा ऑप्शन है 25 मार्च 2020, तीसरा ऑप्शन है 5 अप्रैल 2020 और चौथा ऑप्शन है 27 मार्च 2020। तो जो ये आरोग्य सेतु ऐप है, यह भारत में 2 अप्रैल 2020 को लॉन्च किया गया। आरोग्य सेतु ऐप विश्व की फास्टेस्ट ग्रोइंग ऐप है।
जब ये ऐप लॉन्च हुई थी तो मात्र तेरह दिनों के अंदर इसे पाँच करोड़ से ज़्यादा लोगों ने डाउनलोड कर लिया था। तो इसमें हमारा सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, दो अप्रैल 2020। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, COVID-19 के दौरान विदेशों में फंसे भारतीयों को लाने के लिए कौन सा मिशन भारत सरकार द्वारा शुरू किया गया? तो ये आप जानते हैं कि जब पिछले साल COVID-19 आया था तो विदेशों से हवाई जहाज़ के थ्रू लोगों को लाने के लिए भारत सरकार ने एक मिशन शुरू किया था। तो इसमें उस मिशन का नाम पूछा गया है। तो हमारा पहला ऑप्शन है ऑपरेशन रिस्क्यू, सेकंड है ऑपरेशन नील, थर्ड है वंदे भारत मिशन और फोर्थ है जय भारत मिशन। तो इस मिशन का नाम था वंदे भारत मिशन, यानी ऑप्शन नंबर तीन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, COVID-19 के दौरान विदेशों में फंसे भारतीयों के लिए नौसेना ने कौन सा अभियान चलाया? पहला ऑप्शन है ऑपरेशन सागर, दूसरा है ऑपरेशन समुंदर सेतु, तीसरा है ऑपरेशन प्रहार और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो COVID-19 के दौरान विदेशों में फंसे भारतीयों के लिए नौसेना ने ऑपरेशन समुद्र सेतु चलाया। तो हमारा सही आंसर है ऑप्शन नंबर दो, ऑपरेशन समुद्र सेतु। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, COVID-19 से संक्रमित रोगी को सबसे पहले भारत में प्लाज्मा थेरेपी किस राज्य ने शुरू की? तो सबसे पहले इस क्वेश्चन में हम प्लाज्मा थेरेपी का अर्थ समझते हैं। तो सबसे पहले आप लोग ये समझिए कि जो मानव रक्त है उसका पचपन परसेंट हिस्सा तरल अवस्था में यानी लिक्विड स्टेट में होता है और पैंतालीस परसेंट हिस्सा सॉलिड स्टेट स्टेट में होता है। जो हिस्सा लिक्विड स्टेट में होता है उसके अंदर प्लाज्मा उपस्थित होता है और जो सॉलिड स्टेट में होता है उसमें डब्ल्यूबीसी यानी वाइट ब्लड सेल, आरबीसी यानी रेड ब्लड सेल और प्लेटलेट उपस्थित होते हैं। तो इसमें प्लाज्मा थेरेपी का अर्थ है, जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति को COVID-19 हो गया और वह COVID-19 से ठीक हो गया। तो होता क्या है कि हमारे शरीर के प्लाज्मा में एंटीबॉडी मौजूद होते हैं। अब मान लीजिए कि एक दूसरे व्यक्ति को कोविड हुआ और उसकी कोविड से स्थिति ज़्यादा ख़राब हो गई, तो उस केस में होता क्या है कि वह व्यक्ति जिसको कोविड होके ठीक हो चुका है उसके प्लाज्मा में एंटीबॉडी है। तो इस केस में होता क्या है कि उस व्यक्ति उस व्यक्ति के शरीर से ब्लड निकाला जाता है और उस ब्लड को प्लाज्मा में कन्वर्ट करके जिस व्यक्ति की हालात कोविड से ज़्यादा ख़राब हो गई थी उसकी बॉडी में प्लाज्मा दिया जाता है। तो इस प्रोसेस को प्लाज्मा थेरेपी कहा जाता है। तो हमारा क्वेश्चन ये था कि भारत में सर्वप्रथम प्लाज्मा थेरेपी किस राज्य ने शुरू की? तो यह की थी, यह की थी केरल राज्य ने। यानी हमारा आंसर हुआ ऑप्शन नंबर एक, केरल। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव रक्त का लगभग कितना प्रतिशत हिस्सा प्लाज्मा का होता है? पहला ऑप्शन है पैंतालीस परसेंट, सेकंड है सिक्सटी फाइव परसेंट, थर्ड है थर्टी नाइन परसेंट और फोर्थ है फिफ्टी फाइव परसेंट। तो मानव रक्त का पचपन परसेंट हिस्सा प्लाज्मा का होता है। ये हम ऊपर देख चुके हैं, ये हम पहले वाले क्वेश्चन में देख चुके हैं। अब इसमें एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि प्लाज्मा में कितने परसेंट तक पानी होता है? तो प्लाज्मा में नब्बे से बानवे परसेंट तक वाटर होता है, यानी पानी होता है। तो इसमें हमारा सही आंसर हुआ ऑप्शन नंबर चार, पचपन परसेंट। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्लाज्मा थेरेपी का नाम, प्लाज्मा थेरेपी का पूरा नाम क्या है? पहला ऑप्शन है एक्स्ट्रा सेलुलर प्लाज्मा थेरेपी, दूसरा है इंट्रावास्कुलर प्लाज्मा थेरेपी, तीसरा है कॉन्वेलेसेंट प्लाज्मा थेरेपी और चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो प्लाज्मा थेरेपी का पूरा नाम है कॉन्वेलेसेंट प्लाज्मा थेरेपी, यानी ऑप्शन नंबर तीन। तो हमारा सही आंसर हुआ ऑप्शन नंबर तीन। प्लाज्मा थेरेपी से क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस इसलिए भी है क्योंकि अभी हाल ही में आईसीएमआर ने प्लाज्मा थेरेपी को COVID-19 के ट्रीटमेंट से हटा दिया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसीजी के टीके का ट्रायल भारत में मुंबई के हाफकिन इंस्टीट्यूट ने COVID-19 के उपचार में प्रभावी होने का पता लगाने के लिए किया। बीसीजी का पूरा नाम है, फर्स्ट ऑप्शन है Bacillus Calmette Guerin, second option है bacteria Calmette Guerin, third option है बेसिलस कैलमेट ग्रीन और फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो टीबी बीमारी है, जिसे ट्यूबरकुलोसिस कहा जाता है, उसके उपचार के लिए बीसीजी के टीके का इस्तेमाल होता है। तो जब कोरोना वायरस आया था तो शुरुआत में इसके इलाज में बीसीजी के टीके का भी इस्तेमाल किया गया था। तो हो सकता है कि इससे भी क्वेश्चन पूछा जाए। तो बीसीजी की जो फुल फॉर्म है, इसकी फुल फॉर्म जो ट्यूबरकुलोसिस के टीके का जिन्होंने आविष्कार किया था उन्हीं के नाम पे है। तो ट्यूबरकुलोसिस के टीके का आविष्कार किया था एल्बर्ट कैलमेट और कैमिली गुएरिन ने। तो इसमें हमारा सही आंसर हुआ ऑप्शन नंबर एक, बेसिलस कैलमेट ग्यूएरिन, यानी इसका सही आंसर हुआ ऑप्शन नंबर एक। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीबी यानी ट्यूबरकुलोसिस किस कारण होता है? फर्स्ट ऑप्शन है जीवाणु, सेकंड है विषाणु, थर्ड है प्रोटोजोआ और फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। तो जो ट्यूबरकुलोसिस है वो बैक्टीरिया के कारण होता है, यानी हमारा पहला ऑप्शन है जीवाणु, यानी इसमें हमारा सही आंसर हुआ ऑप्शन नंबर एक जीवाणु। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुख्यतः किस बीमारी में होता है? तो इससे क्वेश्चन इसलिए भी पूछा जा सकता है कि जब ये कोरोना वायरस आया था तो अमेरिका ने भारत से इस दवाई की खरीद बड़े पैमाने पे की थी। तो हाइड्रोक्लोरोक्विन जो दवा है उसका प्रयोग किस बीमारी में किया जाता है? हमारा पहला ऑप्शन है मलेरिया, सेकंड है हैजा, थर्ड है चेचक और फोर्थ है डेंगू। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक मलेरिया। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेमडेसिविर का सबसे पहले, रेमडेसिविर को सबसे पहले किसके द्वारा विकसित किया गया, यानी रेमडेसिविर दवा को विकसित करने वाली कंपनी का नाम क्या था? तो रेमडेसिविर जो दवा है वो मुख्यतः इबोला वायरस की है। इसमें हमारा पहला ऑप्शन है फाइजर, सेकंड है एस्ट्राजेनेका, थर्ड है जिलेड और फोर्थ है जॉनसन एंड जॉनसन। तो रेम रेमडेसिविर दवा को सबसे पहले अमेरिका की जिलेड साइंसेज लिमिटेड द्वारा विकसित किया गया था। तो हमारा सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, जिलेड। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरटीपीसीआर टेस्ट में सीटी वैल्यू से पता चलता है कि किसी व्यक्ति में कोरोना संक्रमण कितना है। इस सीटी वैल्यू का अर्थ है, फर्स्ट ऑप्शन है करंट थ्रेशोल्ड, सेकंड ऑप्शन है कॉमन थ्रेशोल्ड, थर्ड ऑप्शन है साइकिल थ्रेशोल्ड और फोर्थ ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले जैसा कि आप जानते हैं कि कोरोना वायरस ये COVID-19 एक आरएनए वायरस है और मानव शरीर में डीएनए उपस्थित होता है। तो होता क्या है कि जो डीएनए है वो डबल हेलिक्स स्ट्रक्चर होता है और आरएनए जो है वो सिंगल हेलिक्स स्ट्रक्चर होता है। इनका स्ट्रक्चर आप स्क्रीन पे देख रहे हो। तो कोरोना वायरस की जांच के लिए जिस आरटीपीसीआर टेस्ट का प्रयोग किया जाता है उसमें क्या किया जाता है कि आरएनए वायरस को डीएनए में बदला जाता है। यानी जैसा हम आरटीपीसीआर की फुल फॉर्म देखते हैं कि reverse transcription polymerase chain reaction, तो इसमें क्या किया जाता है कि आरएनए वायरस को रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन की पद्धति के अनुसार डीएनए में कन्वर्ट कर लिया जाता है। उसके बाद जैसा कि आरटीपीसीआर की फुल फॉर्म है पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, तो उसके बाद डीएनए के स्ट्रक्चर को वायरस से मैच करने के लिए इसमें आप ऐसा समझ सकते हैं कि जैसे जूस निकालने की मशीन में हम जूस निकालते हैं और उसको बार बार घुमाते हैं, तो होता क्या है कि इसको आरएनए को डीएनए में चेंज करके उसको बार बार घुमाया जाता है और जब जब इसका स्ट्रक्चर COVID-19 से मिलता जुलता हो जाता है तो उस केस में कह दिया जाता है कि आप कोरोना पॉजिटिव हो। तो इसी इसी सर्कल को घुमाने की जो प्रोसेस है इसी को नाम दिया गया है सीटी वैल्यू। तो सीटी वैल्यू का अर्थ है साइकिल थ्रेशोल्ड, यानी ऑप्शन नंबर तीन।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर किसी व्यक्ति का सीटी वैल्यू 35 से ज़्यादा हो तो उसकी आरटीपीसीआर रिपोर्ट प्रदर्शित करेगी। फर्स्ट ऑप्शन है संक्रमण ज़्यादा है, सेकंड है संक्रमण बिल्कुल नहीं है, थर्ड है कुछ संक्रमण है और फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। तो होता क्या है कि अगर सीटी वैल्यू 35 से कम है तो इसका मतलब व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव है, और सीटी वैल्यू जितनी कम है व्यक्ति में कोरोना का संक्रमण उतना ज़्यादा है। तो इसमें क्या पूछा गया कि अगर किसी व्यक्ति का सीटी वैल्यू 35 से ज़्यादा हो, तो अगर किसी व्यक्ति का सीटी वैल्यू 35 से ज़्यादा हो तो इसका मतलब है कि उसमें संक्रमण बिल्कुल नहीं है, यानी 35 सर्कल पार कर, करने के बाद भी उस व्यक्ति में कोरोना नहीं देखा गया, इसका मतलब है कि उस व्यक्ति में संक्रमण बिल्कुल नहीं है। तो हमारा सही आंसर है ऑप्शन नंबर दो, संक्रमण बिल्कुल नहीं है। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आप हमारे telegram channel को भी ज़रूर ज्वाइन करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।